हेलो फ्रेंड्स मैं आपका स्वागत करते हैं नई वीडियो के साथ आज हम धाबा स्टाइल दाल मखनी बनाएंगे जो सबकी फेवरेट होती है तो यह हमने कुकर त्यार कर लिया है यह हमने मा की दाल ले ली है बिना चिलके वाली यह हमने अद्रक ले लिया है इसको चील लि अब हम दाल निकालेंगे यह देखें मैंने एक कटोरी दाल ले ली है यह देखें बिना चिलके वाली दाल है अभी हमने दोल लिया इसको अभी हम आड़ करेंगे दाल को अभी हम हल्टी को निकालेंगी लाल मिर्च नमक नमक आप स्वातर निकाल डालेंगे यह हम अद्रक लेसुन का पेस्ट बनाएंगे अद्रक लेसुन का पेस्ट त्यार है यह दर हमारे दाल को अबाला चुके हैं अभी हम नमक मिर्च को अड़ करेंगे फिर से चलाएंगे यह अद्रक लेसुन का पेस्ट एड़ करेंगे अभी हम धक्कन को बंद करेंगे कुकर को करेंगे यह दिखिया हमारे नेचेर धाइगे को खोलेंगे यह दिखिया फ्कर थोड़ा पाणी याड़ करेंगे को अबाल लगाएंगे यह दिखिया दाल हम आरी काफी ठीक ओ चुकि इधर हम टमाटर लेंगे, इसको काटके, अभी इसकी हम प्यूरी बनाएंगे, प्यूरी इसकी त्यार है, अभी हम इसको तड़का लगाएंगे, ये दिखें, हमने प्याज काटके छोटे टुकडो में रख लिया है, पैन रखेंगे, तेल डालेंगे, प्याज एड़ करेंगे, ये दिखें, डाल काफी गाड़ी हो चुके है, भी हम इसमें पिरसे पानी मिलाएंगे, ये दिखें, प्याज ब्राउन हो चुका है, टमाटर की प्यूरी एड़ करेंगे, मिक्स करेंगे, इसका तेल छोड़ने का वेट करेंगे, ये दिखें, अब ये हम इसको मिक्जी उतारेंगे, डाल को एड़ करेंगे, इसको डाल को मिक्स करेंगे हम बीज में, ये दिखें कितना बढ़िया लग रहा है, बढ़ा सा पानी एड़ करके अभी हम इसको उपर रखेंगे, उबालाने के लिए, गरमसाल एड़ करेंगे, फिल से चलाएंगे, ये हमने कसूरी मेथी ले ली है, अब इसको भी हम इसमें एड़ करेंगे, खुश्बू के लिए, चलाएंगे, ये बढ़िया दाल बन चुकी है, इतना से गाड़ी वाली, ये दिखेंगे उबाल आ चुका है, खुश्बू भी बढ़िया आ रही है इसकी, नीचे तारेंगे, ये हमने पैन ले लिया, इसमें थोड़ा घी आड़ करेंगे, ये देगी में इसको उपर आड़ करेंगे, इतनी बढ़िया लगरी है इसकी उपर, ये दिखेंगे, ये हमने क्रीम ले ली है, अब ये क्योंकर हम गार्निशिंग करेंगे, ये दिखेंगे, अगर आपको मेरी वीडिया पसंद है, लाइक करेंगे,